जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स तो कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम हायर की automatic washing machine का रिव्यू करने वाले हैं। बहुत ही informative और इंटरेस्टिंग वीडियो है, जिसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल के साथ आपके साथ डिस्कस करूंगी कि इस washing machine को यूज़ किस तरह से करना है, यूज़ करके भी दिखाऊंगी, इसकी प्राइस को हम डिस्कस करेंगे और क्या ये अच्छे से काम करती है या नहीं, परचेज़ करनी चाहिए या नहीं, तमाम बातें आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है जी इसका बॉक्स, इसके ऊपर तमाम इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है कि ये फुल्ली automatic machine है और इसमें पिलो टब है इसके अंदर और ऑटोमेटिक ये मतलब ऑटो रीस्टार्ट इसके अंदर टेक्नोलॉजी मौजूद है। तो दो साल यूज़ करने के बाद कुछ ऐसे इसकी शक्ल है। आ, मैं इसकी पहले आपको लुक दिखा देती हूँ। ऑफ कोर्स ये अभी नई नहीं है, मैं दो साल इसको रेगुलरली लगातार यूज़ कर चुकी हूँ। तो आ, पहले मैं आपको इसका ये कंट्रोल पैनल दिखा देती हूँ। लिखा हुआ है जी ऑटो रीस्टार्ट और मॉडल नंबर वगैरह आप बॉक्स पे भी जो मैंने आपको दिखाया आप देख सकते हैं। और यहाँ पर ये इसके तमाम फ़ीचर्स मौजूद हैं। आ, मैं इसमें कपड़े वॉश करके आपको प्रॉपरली पूरा एक राउंड चला के दिखाऊंगी कि इसने किस तरह से काम किया, कितना टाइम लगाया। और यहाँ पर इसकी मैं वाटर आउटलेट भी आपको यहाँ पर डिटेल से दिखा दूँगी। तो पहले मैं इसका टब आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर उन्होंने लिखा होता है जी टेम्पर्ड ग्लास कवर। ये बेसिकली प्लास्टिक है, ग्लास मतलब कांच नहीं है, प्लास्टिक है लेकिन सी थ्रू है। उसके बाद ये इसका टब है, यहाँ पर इसकी जो डिटर्जेंट और फैब्रिक सॉफ्टनर डालने की जगह है। तो यहाँ पर थोड़ी सी डिस्कलरेशन अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तीन इसके अंदर स्लॉट्स दिए हुए हैं, लिक्विड डिटर्जेंट की, फिर डिटर्जेंट की और दूसरा सॉफ्टनर की। लेकिन मैं इसको यूज़ करने रेकमेंड नहीं करूँगी। मैंने इसको जब जितनी दफ़ा भी यूज़ किया है ये नाकाम रहा है, तो मैं डायरेक्टली इसमें डिटर्जेंट डालती हूँ, यहाँ पर नहीं डालती। यहाँ पर थोड़ी सी डिस्कलरेशन हुई हुई है, इसकी जो प्लास्टिक बॉडी है उसका कलर ख़राब हुआ है, बाकी प्लास्टिक बॉडी के इसका मतलब कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ पर इसका जो पिलो टब लिखा हुआ था ना, वो this is the pillow tub, मतलब इसके अंदर ये जो आपको ग्रूव्स नज़र आ रहे हैं, ये ये चीज़, इसको इन्होंने कहा है पिलो टब और इनका मकसद ये है कि ये कपड़ों को डैमेज नहीं करता। अच्छा, ये जो टब है ये रोटेट करता है। आम जो washing machine होती है उसमें जो टब है वो एक जगह पर रहता है और जो उसका बॉटम है वो रोटेट करता है, लेकिन यहाँ पर टब भी रोटेट करता है और बॉटम भी रोटेट करता है। इसका जो कवर है उसमें हाइड्रोलिक सिस्टम दिया हुआ है, जो कि मतलब ये खुद से ही इसका कवर बंद हो जाता है। अच्छा, यहाँ पर है जी इसका वाटर आउटलेट। इस तरह से पाइप जो हैं वो गिवन है, मतलब वो इसके साथ आपको इसकी पैकिंग में मिलेंगे, लेकिन ऑफ कोर्स आपको एडजस्ट इसको ख़ुद से ही करना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको इसको ऑन करके दिखा देती हूँ कि इसको किस तरह से चलाना है और मुख्तसर इसके फ़ीचर्स आपको बताऊँगी, क्योंकि आज रिव्यू वीडियो है। अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए कि इसके ये जो फ़ीचर्स हैं ये किस तरह से काम करते हैं, तो वो मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगी। सबसे पहले जी प्लग इन करने के बाद पावर का मैंने बटन दबाया, उसके बाद यहाँ पर आपने प्रोसेस का बटन दबाना है और सबसे पहली चीज़ में आएगी वाटर लेवल। यहाँ पर डिफ़ॉल्ट इन्होंने सिक्स पे सेट किया हुआ है, लेकिन आप अपने कपड़ों के मुताबिक इसको सेट करेंगे। तो ये सेट का बटन दबाया तो ये इंक्रीज़ होता जाएगा और मैक्सिमम टेन है और आप अपनी मतलब जितने आपने कपड़े डाले हैं उस लिहाज से आप वाटर का लेवल सेट करोगे। उसके बाद है जी टाइम टाइम जाता है इसका ट्वेंटी मिनट्स तक तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसका टाइमर सेट कर सकते हो। यहाँ पर लिखा हुआ है जी रिंस टाइम्स तो इसकी ऑप्शन है वन टू एंड थ्री तो मैं इसको वन पे ही रखती हूँ। रिंस टाइम का मतलब होता है खंगालना, आपने इसको कितनी दफ़ा है तो मैंने वन पे ही रखा है। स्पिन टाइम है जी मैक्सिमम इसका सिक्स है तो आप अपनी मर्ज़ी से स्पिनर भी इसके जो टाइम है वो चेंज कर सकते हैं। अच्छा यहाँ पर इसके ये डिटेल्ड इसके फीचर्स हैं according to the cloth type आप किस तरह का आप कपड़ा बीच में डाल रहे हो और किस तरह का आप उसको वॉश करना चाहते हो, ये इसके फ़ीचर्स हैं जो कि बहुत ही डिटेल, बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको एक्सप्लेन करूँ तो उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो डालूँगी। स्टार्ट का बटन आ, मैंने दबा दिया है और ये इसने पानी लेना स्टार्ट कर दिया है। Now I am going to be very honest with you guys पानी ये बहुत ही स्लो लेती है और इसको जो मैंने इसका वाटर आउटलेट दिखाया तो वहाँ पर तीन जालियाँ मौजूद हैं जो कि आपको वक्तन फ़वक्तन उसको साफ़ करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा हेक्टिक काम है मतलब अगर आप उसको साफ़ नहीं करेंगे तो पानी बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगा, इतना स्लो हो जाएगा कि कतरों में निकलेगा। यहाँ पर टाइमर मौजूद है थर्टी सिक्स मिनट्स इसका टाइम है। अच्छा जैसे ही इसने पानी ले लिया, जो मैंने लेवल सेट किया था फोर, उसके बाद इसने कपड़ों को वॉश करना स्टार्ट कर दिया है। और ये देखें इसका जो रोटेशन प्रोसेस है ना या वॉशिंग प्रोसेस, वो कुछ इस तरह से मैंने कोशिश की कि मैं आपको दिखा सकूँ कि किस तरह से कपड़ों को वॉश करता है। देखें अंदर से टब भी हिलता है और जो इसका बॉटम है ना रोटेशन, वो वहाँ से भी होती है। अच्छा जितनी देर ये चल रहा है तो हम बात कर लेते हैं इसकी सफ़ाई की। इस यानी कि क्या ये कपड़ों को एक नॉर्मल washing machine की निस्बत ज़्यादा अच्छे से साफ़ करती है या कम साफ़ करती है? तो मैं बात बिल्कुल सिंपल करूँगी। अगर यूनिफॉर्म की बात की जाए बच्चों के कॉलर्स और कफ, वो तो ऑफ कोर्स आपको हाथ से ही रगड़ने पड़ेंगे ताकि वो अच्छे से साफ़ हों। इस washing machine में उन्होंने अच्छे से साफ़ नहीं होना। अच्छा यहाँ पर वो एक दफ़ा पानी को ड्रेन कर चुकी है और यहाँ पर वो स्पिन करके जो सर्फ वाला पानी था उसको निकालेगी और उसके बाद रिंस टाइम इसका स्टार्ट होगा तो वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो कपड़े ये बिल्कुल नॉर्मल एक washing machine की तरह ही साफ़ करती है, लेकिन ऑफ कोर्स बच्चों के जो यूनिफॉर्म के कफ और कॉलर होते हैं वो मैं हाथों से ही रगड़ती हूँ, अच्छे तरीके से साफ़ करती हूँ और उसके बाद फिर अगर आ, मतलब आप अच्छे से साफ़ चाहते हैं तो वो आपको हाथ से ही करना पड़ेगा। उसके बाद आपने washing machine में उसको डालना है ताकि वो अच्छे से साफ़ हो सकें। और फिर थोड़ा सा ये प्रॉब्लम भी है, नील लगाने के लिए आपको इसमें से ड्राई कपड़े निकाल के फिर अगेन वेट करके और नील लगाना पड़ेगा। ये थोड़ा सा डबल प्रोसेस हो जाता है, लेकिन आ, अगर मुझसे पूछा जाए कि क्या इस washing machine ने मेरी ज़िंदगी आसान की है, क्या ये परचेज़ करनी चाहिए, तो I am going to give a very simple answer, Y E S, yes. ज़िंदगी आसान हो गई है। मैंने जब से ये वाली washing machine परचेज़ की है, मैंने दोबारा हाथ से कपड़े नहीं धोए, सिवाय कफ और कॉलर के या कोई मतलब एक आध जोड़ा हो तो चलो बंदा हाथ से कर लेता है, वरना मैंने मतलब मैं कभी भी इस washing machine को छोड़ना नहीं चाहूँगी, इसने मेरी ज़िंदगी को आसान कर दिया है। छोटे छोटे बच्चों के साथ बहुत डिफ़िकल्ट होता है, ख़ास तौर पे सर्दी के मौसम में। तो this is a very good thing to have in the house. अच्छा, यहाँ पर रिंस टाइम इसका स्टार्ट हो चुका है। तो ये देखें यहाँ पर ब्लिंक कर रही है कि यहाँ पर ये रिंस हो रहा है। तो मैंने वन पे इसका रिंस किया था, तो ये एक दफ़ा अब ये पानी लेके कपड़ों को खंगालेगी और खंगालती ये बहुत ही थोड़े से टाइम के लिए है, और फिर उस पानी को ये निकाल के और अगेन फिर ये स्पिन करेगी। अब ये देखें जो रिंस वाला पानी था ये अब उसको ड्रेन कर रही है, निकाल रही है, और उसके बाद से उसके बाद फिर ये स्पिन होगी। और सिक्स मिनट्स पे हमने स्पिनर लगाया था, तो अब ये पूरे छः मिनट अच्छे तरीके से कपड़ों को स्पिन करेगी और बस फिर ये बंद हो जाएगी। तो यहाँ पर ये स्पिनर इसका चल रहा है, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि ये उसके बाद फिर इसका क्या इसका रिज़ल्ट निकलता है। प्राइस की यहाँ पर बात कर लेते हैं हम। इसको मैंने आज से दो साल पहले लिया था थर्टी एट थाउजेंड की, ये मैंने मशीन ली थी और मुझे ये मशीन बहुत अच्छी लगी है। इसने काम बहुत अच्छा किया है, ज़िंदगी आसान कर दी है। सिर्फ ये है कि कफ कॉलर्स ख़ुद से धोने पड़ते हैं। यहाँ पर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर आपकी टंकी में पानी कम है, मतलब टंकी में पानी का प्रेशर कम है, पानी कम है, तो फिर ये मशीन नहीं रुक चलेगी, मतलब प्रॉब्लम करेगी, प्रॉपरली प्रॉपरली नहीं चलेगी और ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा इसका जो टाइमर है, और रुक जाएगी और फिर आपको दोबारा से स्टार्ट करनी पड़ेगी और वो थोड़ा सा एक बीच में मतलब डिफ़िकल्ट हो जाता है इसको फिर से स्टार्ट करना। तो automatic washing machine का ये है कि थोड़ी सी आपको नज़र रखनी पड़ती है इस पर। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि स्पिन हो रहा है और अभी स्पिनर जब आ, मतलब टाइम अपना पूरा कर लेगा तो मैं यहाँ दिखा रही हूँ आपको वन लिखा हुआ है इसके टाइमर पे। तो वन के बाद जब ज़ीरो पे आएगी तो ये बीप करेगी तीन दफ़ा, और बीप करने के बाद ये बिल्कुल बंद हो जाएगी। उसके बाद फिर दोबारा बीप नहीं करेगी। मतलब ये देखें अब यहाँ पर स्पिनर इसका रुक चुका है और यहाँ पर इसका टाइमर ये देखें ज़ीरो हो चुका है और ज़ीरो होने के बाद बीप कर रही है और उसके बाद ये बिल्कुल बंद हो जाएगी। ये देखें अब इसकी पावर बिल्कुल ऑफ हो चुकी है। यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, ये सर्दियों वाले कपड़े हैं बच्चों के और ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। लेकिन अगेन आपने इसको थोड़ी देर तार पे डालना है इसको मुकम्मल खुश्क होने के लिए, क्योंकि ये स्पिनर है, ये ड्रायर नहीं है, यानी कि इसमें हॉट एयर वगैरह का कोई चक्कर नहीं है, पर कपड़ों को बहुत ही अच्छे से ड्राई कर देता है। अच्छा, अगेन एक क्वेश्चन जो कि लोगों के जहन में आएगा कि क्या ये बिजली ज़्यादा इस्तेमाल करती है या पानी ज़्यादा इस्तेमाल करती है, तो उसका भी बहुत ही सिंपल सा आंसर है कि पानी इसने उतना ही यूज़ करना है जितना आप इस पर लेवल सेट करेंगे। तो आप कम लेवल सेट करें, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक इसके वाटर का लेवल सेट करें। रही बात बिजली की, तो थोड़ी बहुत बिजली ये ज़्यादा यूज़ करती है नॉर्मल washing machine की निस्बत, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं, आपकी ज़िंदगी को ये आसान भी तो करती है। मतलब कंपेयर करना चाहिए प्राइस को और इसकी क्वालिटी को और इसकी जो यूजेज है आपकी ज़िंदगी को ये किस कदर आसान कर रही है, दोनों चीज़ों को कंपेयर करना चाहिए। तो इस लिहाज से ये मशीन मेरी तरफ से 100% रिकमेंडेड है। अगर आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाना चाहते हैं तो मेरी तरफ से आंखें बंद करके इसको परचेज़ कर लें। हाँ, बीच में कई दफ़ा इसने मसला किया है, लेकिन वो मसला मैंने ख़ुद इसका हल कर लिया। मुझे मतलब इसको ले के नहीं जाना पड़ा हायर वालों के पास इसको ठीक करवाने के लिए। कुछ ना कुछ ये बीच में मसले करती रहती है और उसका ज़्यादातर ताल्लुक पानी के प्रेशर के साथ ही होता है, या फिर इसकी जालियाँ क्लॉग हो जाती हैं, उनको साफ़ करना पड़ता है, इसके फ़िल्टर्स को साफ़ करना पड़ता है, इसका मतलब इसकी केयर करनी पड़ती है। आम washing machine की निस्बत इसकी केयर ज़्यादा करनी पड़ती है। अगर आप चाहते हैं कि मैं उन मसले मसाइल के बारे में भी वीडियो बनाऊँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, तो मैं कोशिश करूँगी कि इसके डिफरेंट जो फ़ीचर्स हैं उसके बारे में भी वीडियो बनाऊँ और जो ये मसले मसाइल करती है उनको हल किस तरह से करना है उसके बारे में भी मैं कोशिश करूँगी कि सेपरेटली वीडियो बनाऊँ, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा और अपने मसले मसाइल बताने पड़ेंगे। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो। बहुत मेहनत से मैंने बनाई है, दो साल इसको मैंने यूज़ किया और उसके बाद अपना फाइनल वर्डिक्ट आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो उसके लिए वीडियो को लाइक करना तो बनता है और शेयर भी करना बनता है और क्वेश्चन ऑफ कोर्स आपने कमेंट सेक्शन में पूछना है। इतनी डिटेल्ड वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी जो मैंने आज आपको इतनी डिटेल्ड वीडियो दे दी है। I see you next time. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।